ट्रेडर आज मैं नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्शन के ऊपर वीडियो लेकर आया हूँ, ठीक है ना। ने, नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्ट करना है, साथ में देखिए नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले प्राइस एक्शन, सेकेंड चीज़ कैंडल की साइकोलॉजी, थर्ड चीज़ मार्केट की साइकोलॉजी, तीनों चीज़ें समझनी पड़ेंगी, देन आप जो है नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्ट कर पाएंगे। और हाँ, एक मस्ट चीज़ है जो कि हम लोग बोलते हैं मनी मैनेजमेंट, साथ में उसको भी एक्सप्लेन करेंगे आज, तो ध्यान ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक अच्छी सी कोई मार्केट देख लेते हैं जो अच्छा मतलब ट्रेंड में हो, ट्रेंडी मार्केट हो और आ, साथ में अच्छा परसेंटेज दे रही हो, ठीक है ना। क्योंकि OTC मार्केट आप जानते हैं अच्छा परसेंट देती है। देखिए एक चीज़ मैंने पिछली वीडियो में आपको बताई थी मैंने कि OTC मार्केट रियल मार्केट नहीं होती है और जो रियल मार्केट होती है, ठीक है ना, उसमें अच्छा परसेंट नहीं मिलता। जैसे आप देख पा रहे होंगे कैड जेपीवाई है, यूरो यूएसडी है, जीबीपी यूएसडी, ये रियली मतलब रियल में इस समय ओपन है। इसको चाहे आप ट्रेडिंग व्यू में देखिए, चाहे मनी कंट्रोल में देखिए इन करेंसियों को, ठीक है, सेम चार्ट आपको मिलेगा। लेकिन OTC मार्केट जो भी आपको मिलेगी उसमें आपको सेम चार्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। OTC मार्केट पर्सनल मार्केट होती है quotex की, चाहे कुछ भी आप समझ लीजिएगा, लेकिन जो रियल मार्केट होती है वो फॉरेक्स मार्केट, जो फॉरेक्स मार्केट का सर्वर होता है, ठीक है ना, वो रियल मार्केट मतलब जो ओपन होती है अपने quotex में, वो फॉरेक्स मार्केट का सर्वर होता है। वो हर जगह आपको मिलेगी, चाहे ट्रेडिंग व्यू हो, चाहे मनी कंट्रोल हो, ठीक है, चाहे जो भी आप समझ लीजिए, जितने भी प्लेटफॉर्म है, ठीक है, आपको जो रियल में मार्केट ओपन मिलेगी वो हर एक प्लेटफॉर्म पे ओपन मिलेगी। जो OTC मिलेगी तो वो चार्ट आपको सेम नहीं मिलेगा, ठीक है, किसी प्लेटफॉर्म में अलग होगा, किसी में अलग होगा OTC में, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो आज हम लोग OTC में करेंगे, क्योंकि देखिए ज़्यादातर लोग OTC में ही ट्रेड करते हैं। रीज़न मैं आपको बता देता हूँ कि आप रियल मार्केट में जो करेंसी ओपन देखिए उसमें 80%, 83%, 71%, 74% मिलता है, जबकि OTC मार्केट आप देखेंगे यूएसडी बीआर, बीआरएल है, एनजेडी कैड है, यूएसडी ईजीपी है, इनमें आपको परसेंटेज अच्छा मिलेगा। 93% आप देखिए लगभग लगभग सभी करेंसियों में 93 और 92% के आसपास रिटर्न आपको मिल रहा है, ठीक है। तो अब जिसमें अच्छा परसेंट मिल रहा है तो उसी में ट्रेड करना मेरे लिए ठीक है, मतलब मैं उसी में ट्रेड प्रेफर करता हूँ करने के लिए। आप कर सकते हैं, आप रियल में भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप मतलब अच्छा देखिए ट्रेडिंग में गाइज स्ट्रेटजी तो मतलब अपनी जगह है, ठीक है ना। सबसे बड़ी चीज़ होता है माइंडसेट आपका कैसा वर्क कर रहा है, ठीक है ना।
करेंसी के अकॉर्डिंग कर रहा है, ट्रेंड के अकॉर्डिंग कर रहा है, ठीक है, आपका प्राइस एक्शन का तरीका क्या है, कैंडल की साइकोलॉजी समझने का तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, ठीक है। चलो अच्छा, चलते हैं मेन मुद्दे पर जिसके लिए वीडियो बना रहा हूँ। और गाइज अभी तक मेरा पब्लिक TELEGRAM CHANNEL, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे मिल जाएगा, नहीं ज्वाइन किया है, जहां पर मैं रेगुलर दो श्योर साठ सिग्नल डेली का प्रोवाइड करता हूं। श्योर साठ मतलब श्योर साठ, लेकिन कम प्रोवाइड करता हूं, लेकिन श्योर साठ ही प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। दो ही प्रोवाइड करता हूं, लेकिन श्योर साठ प्रोवाइड करता हूं। तो पब्लिक टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है, कर लीजिएगा। रीज़न मैं आपको बता दूं कि अगर देखिए पब्लिक टेलीग्राम पे जैसे न्यूज है आपकी, ठीक है, न्यूज भी प्रोवाइड करता हूं, कब कब न्यूज होती है, किस करेंसी पे न्यूज है, किस करेंसी पेयर पे न्यूज है, ठीक है, डायरेक्शन क्या रहेगा, मतलब प्रोबेबिलिटी बताता हूं डायरेक्शन की, 90% प्रोबेबिलिटी डायरेक्शन की क्या हो सकती है, आप जाएगी न्यूज, जो न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग होती है उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है। उसका डायरेक्शन भी बताता हूं कि अगर न्यूज इस करेंसी पे आ रही तो डायरेक्शन क्या हो सकता है, ठीक है, अप जा सकती है, डाउन जा सकती है, मतलब प्रोबेबिलिटी बताता हूँ, श्योर साठ नहीं होता है, मैं पहले से बोल रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी बताता हूँ। अगर आपकी इच्छा हो तो आप उसको यूज करिएगा, ना इच्छा हो नहीं की बात, लेकिन आपको ये पता चल जाएगा कि कब कब किस करेंसी पे न्यूज है, ठीक। चलो अच्छा, चलते हैं मेन मुद्दे पर। तो आज नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्ट करेंगे। अब नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्ट कैसे करेंगे, जैसे ये करेंसी अभी आप देख रहे हैं बन रही है, ठीक है, इसमें नीचे से अच्छा खासा एक रिजेक्शन आया, अभी नीचे से रिजेक्शन आया है तो क्या ये रिप्रेजेंट कर रही है, ये रिप्रेजेंट कर रही है कहीं ना कहीं बायर्स प्रेशर है, ठीक। अब जैसे यहां पर ये वाली आप कैंडल को देखिएगा, ऊपर से एक अच्छा खासा रिजेक्शन आया, काफी लंबी शैडो है और आपकी बॉडी आप देख लीजिएगा, ये एक इन्वर्टेड हैमर है। क्या है? इन्वर्टेड हैमर, ठीक है। अभी ऊपर से अच्छा खासा रिजेक्शन आया हुआ है इसमें, तो, तो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये, ये कैंडल रिप्रेजेंट क्या कर रही है? सीधी सीधी बात है, मतलब इस लेवल से एक अच्छा खासा रिजेक्शन आया है तो रिप्रेजेंट कर रही है कि कहीं ना कहीं इस लेवल पर आपका सप्लाई जोन है, ठीक है ना, सेलर्स बैठे हुए हैं जो कि मार्केट को डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ पुश कर रहे हैं, ठीक। तो कैंडल की साइकोलॉजी को समझकर, ठीक है, हम लोग नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्ट करेंगे, साथ में लाइव ट्रेड भी करेंगे। चलो अच्छा, अभी ये कैंडल एक ग्रीन कैंडल बनी हुई है, ठीक, क्या बनी हुई है? ग्रीन कैंडल बनी हुई है। अभी इसके बाद मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में मैं ट्रेड करता हूँ, ठीक, मैंने कर लिया, ठीक। मैं 90% प्रोबेबिलिटी, देखिए ट्रेडिंग श्योर साठ नहीं होती है, प्रोबेबिलिटी होती है कि हाँ ये हो सकता है। मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पर ट्रेड लिया हुआ है और रेड कैंडल बन रही है आपके सामने है। अभी यहाँ पर मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही क्यों ट्रेड लिया, मैं अपवर्ड डायरेक्शन में भी तो ले सकता था। अब यहाँ पर आपको जोन बना, देखिए जोन के लिए आपके लिए सबसे अच्छा टूल रेक्टेंगल है। अभी इससे अच्छा टूल नहीं है जोन, जोन ड्रॉ करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर हम लोग एक जोन ड्रॉ करेंगे जो कि मैंने कर दिया, ठीक। थोड़ा सा इसको अभी आप देखिए मार्केट इस जोन में ही फंसी हुई है। क्या है, मार्केट इस जोन में ही फंसी हुई है, ठीक है ना। इस जोन के बाहर मार्केट बिल्कुल भी नहीं गई है, ठीक। ये सारी ट्रेड्स अपनी प्रॉफिट, प्रॉफिट में आ गई, बिल्कुल माइनर से सेकेंड से आई लेकिन प्रॉफिट में आई। और ये जो कैंडल ने क्लोजिंग दी है, जिस पे, जिस पर हम लोगों ने ट्रेड इस पे लिया था ना, इसने जोन के अंदर ही क्लोजिंग दी है, आप देख पा रहे होंगे। अब जब तक जोन का ब्रेकआउट ना हो अपवर्ड डायरेक्शन या डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, तब तक आपको ट्रेड नहीं करना है। अब ट्रेडर को मार्केट फंसाती कैसे है, सबसे मतलब इंपॉर्टेंट बात मैं आप बताने वाला हूं, इसको बहुत गौर से समझना। ट्रेडर को मार्केट फंसाती कैसे है। अभी यहां पर आप देखिए, जोन में मार्केट फंसी हुई थी, इस कैंडल ने जोन का दिया ब्रेकआउट दिया, सभी ने 90% लोगों ने डाउनवर्ड डायरेक्शन में नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड लिया होगा, जाहिर सी बात लिया होगा, ठीक है। लेकिन मार्केट ने क्या किया, बैक टू पवेलियन, ठीक है, नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बना दिया इसने। 90% लोगों का पैसा यहाँ पर चला गया, ठीक। तो इसी को बोलते हैं, आपने देखा होगा बहुत सारे यूट्यूबर्स ने आपको बताया होगा एरर कैंडल के बारे में, ठीक है ना, कि error candle, आप एरर कैंडल, एरर कैंडल नहीं होती है भाई मेरे, मार्केट ट्रेडर को फंसाती है, ठीक है ना। अभी ट्रेडर उसमें ट्रैप हो जा, ट्रैप हो जाएगा तो जाहिर सी बात है अमाउंट अपना लूज करेगा, समझ गए। तो यहाँ पर देखिए कि नेक्स्ट कैंडल जो आपकी आ, बनी हुई है वो कौन सी, ग्रीन कैंडल बनी हुई है। यहाँ पर ट्रेडर को मार्केट ने क्या किया, ट्रैप कर दिया, ट्रैप किया ना, तो अब वापस से अपने जोन में आ गई मार्केट, ठीक है। मैंने किस कैंडल पर ट्रेड लिया हुआ था, इस कैंडल पर ट्रेड लिया हुआ था, समझ गए, इस कैंडल पर ट्रेड लिया हुआ था और अपनी ट्रेड प्रॉफिटेबल हुई बिल्कुल माइनर से सेकेंड से, ठीक है, माइनर से सेकेंड से अपनी ट्रेड प्रॉफिटेबल हो गई, ठीक, आपने देखा होगा। अब अभी तक जोन का अपने ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ठीक है ना। जोन का ब्रेकआउट हुआ क्या, अभी तक जोन का ब्रेकआउट नहीं हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट कैंडल अगर ये फुली रेड कैंडल और ब्रेकआउट देती है तो नेक्स्ट कैंडल पर हम लोग डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे, ठीक। अभी जोन देखिए, जोन बहुत पावरफुल चीज होती है, एक होती है बॉक्स थ्योरी, ठीक है। अभी मार्केट जैसे stock market में आप देखेंगे बॉक्स बाय बॉक्स मार्केट चलती है, बॉक्स थ्योरी भी होती है, ठीक है ना। सेम सेम सिनेरियो आपका इसमें भी होता है, फॉरेक्स मार्केट में होता है और आपका binary trading में भी होता है। बॉक्स बाय बॉक्स मार्केट चलती है और बॉक्स को ही हम लोग जोन बोलते हैं। क्या बॉक्स को ही क्या बोलते हैं? जोन बोलते हैं, ठीक। अब यहाँ पर मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक ट्रेड लेना चाहूँगा अभी फिलहाल के लिए, ठीक। अभी क्योंकि मार्केट ने ब्रेकआउट, अगर इसको सही से एडजस्ट करेंगे अपने जोन को तो मार्केट ने अभी ब्रेकआउट नहीं दिया है, तो ये ग्रीन कैंडल में ऊपर से रिजेक्शन आ सकता है, प्रोबेबिलिटी है, आ भी सकता है, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट भी दे सकती है, समझ गए। तो देखते हैं क्या होता है, वेट करते हैं। दो तीन ट्रेड मैंने ली हुई हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में, रिजेक्शन बेस पे, मतलब रिजेक्शन आ सकता है, प्रोबेबिलिटी है, मार्केट में श्योर शॉट नहीं होता है। मैं कई वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूं, सिर्फ और सिर्फ प्रोबेबिलिटी होती है कि हाँ ये हो सकता है, ठीक है ना। अभी उसमें कैन लगा हुआ है, ठीक है। चलो अच्छा देखते हैं, वेट करते हैं, ये कैंडल देखते हैं क्या कौन सी बनती, ग्रीन रेड जो भी बनेगी। और अगर क्लियर कट ब्रेकआउट होगा तो हम लोग अपवर्ड डायरेक्शन में जा सकते हैं। चलो ले लेते हैं अपवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ ट्रेड ले लेते हैं, ठीक। अभी यहाँ पर हालांकि मार्केट ने क्लियर कट ब्रेकआउट दिया हुआ है, ठीक है। तो रूल के हिसाब से ही काम करना है, रूल बेस्ड अगर ट्रेडिंग करेंगे और मनी मैनेजमेंट आपका अच्छा रहेगा तो जाहिर सी बात है आप प्रॉफिटेबल बन सकते हैं, ठीक है ना। प्रॉफिटेबल आप बन सकते हैं रूल बेस्ड ट्रेडिंग के हिसाब से, रूल बेस्ड ट्रेडिंग करिएगा। अभी आपको क्लियर कट यहाँ पर ब्रेकआउट आपको दिखा, ठीक है ना। मैंने तुरंत अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ली हुई है। अभी फिलहाल में अपनी ट्रेड प्रॉफिट में चल रही है। जोन का अपना ब्रेकआउट दे दिया मार्केट ने, एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया और एक अच्छी खासी बुलिश कैंडल आई हुई है जिसमें रिजेक्शन नहीं है। अगर ऊपर से यही रिजेक्शन होता कैंडल में तो शायद मैं अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड नहीं लेता, ठीक। मैंने ट्रेड लिया और अपनी सारी की सारी ट्रेड प्रॉफिट में आ चुकी है, लगभग दो सेकेंड बचा हुआ है और आ चुकी है, ठीक। अभी दो ट्रेड और मैं अपवर्ड डायरेक्शन में लूँगा, सिर्फ दो ट्रेड, ओनली टू ट्रेड्स, ठीक है। और अपना लाइव अकाउंट चेक कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो अभी टू, यहाँ पर दो ही ट्रेड क्यों लिया, और भी ले सकता था। रीज़न मैं बताऊं, यहाँ श्योर शॉट नहीं हूँ क्योंकि ऊपर भी आपका एक जोन है। यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। चलो रेक्टेंगल ले लेते हैं और मैं आपको क्लियर कट ड्रॉ करके दिखाता हूँ। इसीलिए मैंने दो ट्रेड ही ली हैं, ज़्यादा ट्रेड नहीं ली हैं। ऊपर आपका एक ये रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक। क्या है?
ये रजिस्टेंस एरिया है। तो रजिस्टेंस एरिया है और कैंडल ने अभी तक इसने इसने अगर ये रजिस्टेंस को ब्रेक कर जाती, ठीक है ना, रजिस्टेंस को ब्रेक कर जाती तो क्लियर कट श्योर साथ ट्रे, ट्रेड थी अपनी। रजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया, इसीलिए दो से तीन ट्रेड मैंने की हुई हैं यहाँ पर, और ये भी प्रॉफिट में आ चुकी हैं, ये भी अपनी ट्रेड्स प्रॉफिट में सारी की सारी आ चुकी हैं। तो भैया आज आप लोग जोन ट्रेडिंग के बारे में आपको मतलब देखिए बहुत डीपली मैंने समझाया हुआ है आपको जोन ट्रेडिंग के बारे में, और पिछले वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलेंगे, प्राइस एक्शन बेस्ड वीडियो, ठीक है, तो देख लीजिएगा जाके, ठीक है, काफ़ी मतलब और कैंडल का प्रेडिक्ट करना भी बताया, कैसे आपको प्रेडिक्ट करना है कैंडल को, कैसे क्या करना है, मनी मनी मैनेजमेंट के भी बारे में बताया हुआ है। तो पिछले वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको समझ में नहीं आने वाला है अगर पिछले वीडियो आप नहीं देखते हैं। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपका दिन।